Hello friends, the full form dictionary में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। उम्मीद करती हूँ कि आप सब बहुत अच्छे होंगे। तो चलिए आज की इस वीडियो में हम सभी डिस्कस करते हैं भारत शासन अधिनियम के बारे में। दोस्तों बहुत ही इंपॉर्टेंट है 1919 का अधिनियम, आप इसके बारे में अच्छे से पढ़ें, है ना। इसमें होता क्या है कि 20 अगस्त 1917 को ब्रिटिश सरकार ने पहली बार यह घोषित किया कि उसका उद्देश्य भारत में क्रमिक रूप से उत्तरदायी सरकार की स्थापना करना है। क्रमिक रूप से 1919 में भारत शासन अधिनियम बनाया गया, जो कि पारित कब हुआ, लागू कब हुआ, 1921 में लागू हुआ। बना कब, 1919 में, लेकिन लागू हुआ 1921 में। और इस कानून को मॉन्टेग चेम्सफोर्ड सुधार भी कहा जाता है, जो कि आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से काफ़ी इंपॉर्टेंट है। आप इस बात को भी याद रखिएगा, है ना। अब जो मॉन्टेग थे वो भारत के राज्य सचिव थे, जबकि जो चेम्सफोर्ड थे वो भारत के वायसराय थे जब ये अधिनियम पारित हुआ था और बना था, है ना। अब बात करते हैं इसकी विशेषताओं के बारे में। तो सबसे पहली जो विशेषता थी वह यह थी कि केंद्रीय और प्रांतीय विषयों की सूची की पहचान कर और उन्हें पृथक कर राज्यों पर केंद्रीय नियंत्रण जो था वह कम कर दिया गया। केंद्रीय और प्रांतीय विधान परिषदों को अपनी सूची के विषयों पर विधान बनाने का अधिकार प्रदान किया गया, लेकिन सरकार का ढांचा केंद्रीय और एकात्मक ही बना रहा। दूसरा जो फैक्ट था वह यह था कि इसने प्रांतीय विषयों को पुनः दो भागों में विभक्त कर दिया। पहला था हस्तांतरित और दूसरा था आरक्षित। अब हस्तांतरित जो विषय थे उस पर गवर्नर का शासन होता था। इस कार्य में वह उन मंत्रियों की सहायता लेता था जो विधान परिषद के प्रति उत्तरदायी थे। और जो दूसरा विषय था वह था आरक्षित, जिसके अंतर्गत क्या होता था कि गवर्नर कार्यपालिका परिषद की सहायता से शासन करता था, जो विधान परिषद के प्रति उत्तरदायी नहीं थी। शासन की इस दोहरी व्यवस्था को द्वैध शासन व्यवस्था भी कहा गया और यह जो व्यवस्था थी ज़्यादा सफल नहीं रही, काफ़ी हद तक यह असफल थी। अब बात करते हैं अगले फैक्ट के बारे में। इस अधिनियम ने पहली बार देश में द्विसदनीय व्यवस्था और प्रत्यक्ष निर्वाचन प्रारंभ की। इस प्रकार भारतीय विधान परिषद के स्थान पर द्विसदनीय व्यवस्था यानी कि राज्यसभा और लोकसभा का गठन किया गया। दोनों सदनों के बहुसंख्यक सदस्यों को प्रत्यक्ष निर्वाचन के माध्यम से निर्वाचित किया जाता था। दोस्तों इंपॉर्टेंट बात है, लोकसभा और राज्यसभा का गठन कुछ इस तरीके से हुआ जो कि 1919 के भारत शासन अधिनियम के अंतर्गत आता है। चौथा जो फैक्ट था वह यह था कि इसके अनुसार वायसराय की कार्यकारी परिषद जो थी वह छह सदस्यों में से छह सदस्यों में से तीन सदस्यों का भारतीय होना आवश्यक था, यानी कि तीन सदस्य कोई अदर होंगे और तीन जो सदस्य थे उनमें भारतीय भारतीयों का होना आवश्यक कर दिया, है ना। पांचवा जो फैक्ट था वह था कि इसने सांप्रदायिक आधार पर सिखों, भारतीय ईसाइयों और आंग्ल भारतीयों और यूरोपियों के लिए पृथक निर्वाचन के सिद्धांत जो था उससे प्रतिपादित किया या उसका विस्तार किया। छठा जो पॉइंट है वह यह है कि इस कानून ने संपत्ति कर या शिक्षा के आधार पर समिति या सीमित संख्या के लोगों को मताधिकार प्रदान किया, यानी कि संपत्ति जिसके पास है कर जो दे सकता है और जो शिक्षा है इसके स्तर पर लोगों को मताधिकार जो है वह प्रदान किया गया। छठा जो, सातवां जो पॉइंट है वह यह था कि इस कानून ने लंदन में भारतीय, भारत के उच्चायुक्त के कार्यकाल का सृजन किया। अब भारत तक, अब तक भारत सचिव द्वारा किए जा रहे कुछ कार्यों को उच्चायुक्त को स्थानांतरित कर दिया गया है ना। आठवां जो पॉइंट था वह यह था कि इससे एक लोक सेवा आयोग का गठन किया गया। अतः 1926 में सिविल सेवकों की भर्ती के लिए केंद्रीय लोक सेवा आयोग का गठन किया गया। काफ़ी इम्पोर्टेंट है जो सिविल सर्विसेज आपकी एक्चुअली में जो इसका एक डिपार्टमेंट था वह बनाया गया लोक सेवा आयोग का, जो कि 1926 से शुरू हुआ है ना। अब नौवां जो पॉइंट था वह है इसने पहली बार केंद्रीय बजट को राज्यों के बजट से अलग किया और राज्य विधानसभाओं ने, राज्य विधानसभाओं को अपना स्वयं का बजट जो है वह बनाने के लिए अधिकार उसका दे दिया कि आप राज्य के जो विधानसभा के जो सदस्य हैं वह अपना राज्यों का बजट जो है वह अलग बनाएं। दसवां जो पॉइंट था इसके अंतर्गत एक वैधानिक आयोग का गठन किया गया जिसका कार्य दस वर्ष बाद जांच करना था कि वो दस वर्ष इनकी जांच करे और रिपोर्ट प्रस्तुत करे कि जो कार्य है वह किस तरीके से हुआ है, सही हुआ है या फिर नहीं हुआ है। तो दोस्तों ये सारे फैक्ट थे भारत शासन अधिनियम 1919 के अंतर्गत और यह जो अधिनियम था वह भी ताज के शासन के अंतर्गत आता है, है ना। उम्मीद करती हूँ दोस्तों कि यह जानकारी आपको पसंद आई होगी। यदि यह जानकारी आपको पसंद आई है तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, इस वीडियो को लाइक एंड शेयर कीजिए और बेल आइकन को भी दबाइए ताकि जब भी हमारे चैनल पर नया वीडियो आए तो इसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास पहुँचे।